तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो। अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो इसमें कहा जा रहा है कि इंस्टेंटेनियस करंट एंड वोल्टेज, ये जो इक्वेशन है करंट का है और ये वोल्टेज का है, तो एवरेज पावर हमें निकालना है वाट में कंज्यूम। तो सबसे पहले एवरेज पावर का फार्मूला क्या है, अगर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करता हूँ प्यारे बच्चों तो जो एवरेज है उस एवरेज पावर एवरेज का फार्मूला क्या, power average I R M S, ठीक है ना, वी आर एम एस और यहाँ से कॉस फाई के इक्वल है, तो I R M S V R M S cos phi के इक्वल है। इसको मैं लिख सकता हूँ I naught by root two और यहाँ से मैं लिख सकता हूँ V naught by root two और यहाँ से कॉस फाई, इन दोनों करंट और वोल्टेज के बीच का फेज, तो I naught V naught two यहाँ से कॉस फाई अपना लिख सकते हो। तो इसमें और इसमें दोनों साइन में है, तो दोनों का जो फेज का डिफरेंस है डेल्टा फाई फेज का डिफरेंस, तो phi two minus phi one यहाँ से हम लोग निकाल लेते हैं। तो यहाँ से हंड्रेड पाई टी और प्लस यहाँ से पाई बाई थ्री और माइनस हंड्रेड पाई टी में से घटा दोगे फाई वन, तो ये कट जाएगा, तो जो डेल्टा फेज का डिफरेंस आ जाएगा वो पाई बाई थ्री आ जाएगा। तो जो एवरेज पावर है अगर तुम देखोगे यहाँ से, तो आई नॉट की वैल्यू यहाँ वन बाई टू है, वी नॉट की वैल्यू वन बाई रूट टू है और फेज डिफरेंस यहाँ दिया है, तो एवरेज पावर जो कंज्यूम हो जाएगा वन बाई टू साइड में ले लो, one by root two I naught V naught one by root two और यहाँ से cos pi by three, cos pi by three कितना होता है यहाँ से cos cos pi by three sine sixty, cos sixty is equal to sine thirty, तो ये वन बाई टू और वन बाई टू और ये one by two equal to one by eight is the final solution of this problem, that is अपना डी ऑप्शन सही मैच कर जाता है।